अगर आपने नहीं सुना है तो मनुश्य ग्रह पर एक मात्र बुद्धिमान प्राणी नहीं है बास्तव में हमारे पास बहुत से कमपनी है और आप यह जानकर हैरान होंगे की सूची में कौन है नमब एक मधुमक्खी शेहिद के मधुमक्ते के पास बहुत छोटे दिमाग होते हैं फिर भी वे बहुत बुद्धिमान होते हैं और यह वृती से अधिक होता है वे रंगों और स्थलों की पहचान और याद कर सकते हैं। वे अलग-अलग परिद रश्य, फूलों के प्रकार, आकार और पैटन के बीच भेद कर सकते हैं। मधूमक्खियों के लिए कई दिनों तक 6 मील तक मार्ग विवरन याद किया जा सकता है। वे एक मांचित्र को अवधारना बना सकते हैं, दो बिंदूओं के बीच सबसे कम दूरी तै कर सकते हैं, और अपने आउट पाउंड और भीतर की यात्रा के लिए एक अलग मार्ग ले सकते हैं। वे अंधिरे में भी नेविगेट कर सकते हैं। 2. ओक्टोपस सिर्फ इसलिए कि यह समुद्र में रहता है इसका अर्थियह नहीं है कि एक ओक्टोपस बुद्धिमान नहीं है। वास्तव में, ये प्राणी अपने परिवेश के बारे में इतने जागरूख हैं कि वे दूसरों की नकल कर सकते हैं, जो प्रायह पशु सामराज्य के भीतर सम्मान का संकेत है। वे रंग और पैटन के साथ भी बातचीत कर सकते हैं, जैसा कि आपको आठ साल पहले फीफा विश्व कप के परिणाम की भविश्यवानी करने की कोशिश करने वाले ओक्टोपस से याद हो सकता है। ओक्टोपस में किसी भी अपरिवर्तक के सबसे बड़े दिमाग होते हैं, आम ओक्टोपस के मस्तिष्ट में लगभग 130 मिलियन नियूरॉन्स हैं। एक मानव सो अरब है हाला कि एक ओक्टोपस के नियूरॉन्स के तीन पांचवे मस्तिष्ट में नहीं हैं, वे अपनी बाहू में हैं। नमबर 3. हाथी हाथी कई तरह से मनुष्य के समान उलेखनिय रूप से समान हैं, उनके परिवार का एक बहुत ही मजबूत अर्थ है। प्रती एक समूह के प्रमुख के साथ एक मातरित्व के साथ वे अपने रिष्टेदारों में से एक को खो देते हैं, और अक्सर हर साल मौत की साइट पर लोटते समय दुख और शोग का सपष्ट संकेत दिखाते हैं। यह कई मनुशियों से अधिक है, जो सिर्फ एक और कारण है कि हाथी ऐसे उलेखनिय प्रानी हैं। वे भी स्वायम को जानते हैं, वे वास्तव में खुद को दरपण में पहचान सकते हैं। नम्बा चार, चींटी, आपको केवल कुछ मिंटों तक चींटियों की एक कॉलोनी को देखना है कि वे लगातार एक टीम के रूप में काम कर रहे हैं, जो खुफियस तरों के उच्छ स्थर के प्रमान हैं। हाला कि व्यक्तियों के रूप में वे मार ग्याद कर सकते हैं और उनके आसपास के अन्य चींटियों के लिए चिंता दिखा सकते हैं। चींटियों, फेरोमोन, नामक रसाइनों का उप्योग करके प्रभावी धंग से समवाद करने और सहयोग करने में सक्षम है. 5. डॉल्फिन हम सभी डॉल्फिन के बारे में सुना है जो एक हमले के बाद मानव को बचाने के लिए शार्क से लड़े हैं, लेकिन ऐसा लगता है कि डॉल्फिन उसकी मुकाबले अधिक बुद्धिमान है. कुछ क्षेत्रों में उन्होंने मच्वारों के साथ काम करना शुरू कर दिया है, सिगनल करते समय मच्छिया नैट से पकड़ी जाने के लिए तैयार हैं. इसके अलावा, वे मानसिक क्षमताओं को गंभीरता से उन्नत कर चुके हैं, कैद में वे खुद को दरपण में पहचानने में सक्षम होने लगते हैं, और जंगली में वे आत्मसनरक्षन को समझते हैं, चटानों के निकर तैरते समय उनकी नाक्त की रक्षा करते हैं. चिंपांजी और इंसान उलेखनिय रूप से समान हैं, हमारे 99 प्रतिशत DNA साजह करते हैं. चिंपांज हमारे निकर्तम जीवित रिष्टेदार हैं, और इंसानों की तरह सामाजिक समुदायों में रहते हैं और विभिन वातावरनों के अनुकूल हो सकते हैं. वे साइन करने के लिए चिंपांजी स्वरों के उच्चारन, शरीर की भाशा, मानव की तरह चेहरे का भाव और हाथ के इशारों की एक जटिल प्रनाली का उप्योग करें. संख्या 7. कुत्तों 8. अंतरग्यान पर जोड़े की कुत्तों को लगता है कि जब यह मानव के मनोदशा को समझने की बात आती है और यह स्पष्ट हो जाता है कि बुद्धिमान कुत्तों वास्तव में क्या है? 8. मानो या ना मानो वेल अविश्वस्निया रूप से बुद्धिमान जीव हैं वे अपने मचली पकड़ने की तक्नीप को बहतर बनाने के लिए छोटे समूहों में एक साथ काम करने में सक्षम हैं जिसके लिए टीमवक और संगठन का एक बड़ा सौदा आवश्यक है यह नहीं होता है कि हम ऐसी बड़ी प्राणियों को अविश्वस्निया मानसिक चपलता से संबंधित करते हैं लेकिन इसमें हम वेल को एक महान शांती कर रहे हैं संख्या 9. कौवे ज्यादातर लोगों को पता नहीं है कि वास्तव में बुद्धिमान पक्षी वास्तव में क्या हैं लेकिन कौवे सबसे चतुर हैं वे कई इंसानों की तुलना में कुशलता को हल करने और बहतर समस्याएं प्राप्त कर सकते हैं और वे तारों से मूल उपकरनों को फैशन में सक्षम बनाने में भी सक्षम हैं जो उन्हें उनकी जरूरत के मुताबिक मदद करते हैं वैग्यानिकों ने पता लगाया है कि कौवे व्यक्ति के चेहरों को पहचानते हैं और याद करते हैं। एक कौवे के मस्तिष्ट के अलग-अलग क्षेत्रों में प्रकाश होता है जब वहे एक व्यक्ति को देखता है जिसे वहा नुकूल या धमकाता है। संख्यात दास, चुहे, सोचने के बारे में सोचने की क्षमता को मेटासिगनिशन कहा जाता है और कुछ साल पहले वैग्यानिकों ने पता लगाया कि मनुश्य की तरह चुहे, जो भी करते हैं या नहीं जानते हैं, उसके आधार पर निर्नय कर सकते हैं। अध्यानों से यह भी पता चलता है कि चुहू को आश्चर्य की बात है, वे आत्म चिनह कर रहे हैं, वे बहुत ही अच्छे हैं, और वे हम जैसे ही सपने देखते हैं। पालतु चुहू बहुत सामाजिक हैं और अपने मालिकों के साथ मजबूत बंधन बनाते हैं। वे अपने नाम सीखते हैं और आते हैं जब उन्हें बुलाया जाता है, और वे अपने पिंज्रे से समय के लिए भीख मांगते हैं कि वे खेलने के लिए और उनके मालिकों के साथ बातचीत करते हैं। Hope you like the video. Don't forget to like and share and subscribe to random shit for more interesting videos. Have a nice day!